सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल PDR पाली को और नए नए अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल PDR पाली में स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास में ये वेन्यू आई है, तो हम आपको वेन्यू में दिखाएंगे कि कई भाई के कमेंट्स थे कि गाड़ी में आग क्यों लग जाती है, किस प्रकार से लग जाती है और क्यों क्या सपोर्टिंग रहनी चाहिए कि उसके गाड़ी के अंदर आग ना लगे। तो हम आपको लाइव दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारे पास हुंडई वेन्यू है, हमने और भी वेन्यू पे वीडियो बना रखी है। बाकी जो भाई हमारे भाई के कमेंट्स थे कि हमारे गाड़ी में किस प्रकार से आग लग जाती है और क्यों लग जाती है और क्या हमें सेफ्टी करनी चाहिए, तो हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यह अंदर चूहे की बीट्स बहुत सारी नज़र आ रही है आपको। जी हाँ, ये चूहे की बीट्स इसलिए नज़र आती है कि कहीं पे जो छेद रहते हैं, जो कंपनी हमारे मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो वहाँ पे क्या होल होते हैं, तो वहाँ से चूहे अंदर आ जाते हैं और वो उससे क्या होता है कि वायरिंग वो जो होती है वो कुतर देते हैं, जिसके कारण माइनस प्लस बॉडी अर्थ हो जाता है, जिसमें गाड़ी में आग लगने की ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो हमेशा मैं रिकमेंड करना चाहूँगा, आप जब भी कोई गाड़ी ले, सेकेंड हैंड ले या नहीं ले, तो आप सबसे पहले उसमें चूहे का काम करवा लें। आप किसी मैकेनिक भाई से, जो डेंटर भाई काम करते हैं, उनसे काम करवाएं आप। तो हम आपको पूरा पहले एक बार एक बार रीचेक करा देते हैं कि देखिए कहाँ पे इससे क्या क्या है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी बीट्स नज़र आ रही हैं और इसमें कितना नुकसान किया है उन्होंने, आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी डैशबोर्ड में देख सकते हैं कि यहाँ पे भी चूहे ने बीट्स कर रखी है, यानी कि पूरी गाड़ी में वो चूहे घूमते हैं। तो उनको बच्चा बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो आप देख सकते हैं हम आपको यहाँ से भी ऐसे फ़िल्टर में भी दिखा देते हैं, क्योंकि वहाँ से ये जल ज़्यादातर यहाँ से चूहे आते हैं जो डायरेक्टली अपनी गाड़ी के अंदर कैबिन में पूरी जगह घूमते हैं। और कई बार क्या होता है कि जो हमारी गाड़ी में ECM प्लेट लगी हुई रहती है, उसकी वायर कुतरने के कारण वहाँ से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाती है। तो देखिए हमने आपको दिखा देते हैं कि यहाँ से एसी फ़िल्टर किस प्रकार से खुला जाता है। तो यहाँ से हम एसी फ़िल्टर को बाहर निकाल लेते हैं और इसमें देख सकते हैं आप, इसमें बीट्स आ चुकी है, बहुत सारी बीट है। जो यहाँ पे चूहे बैठे रहते हैं उनको उनसे निपटने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो हम आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कितनी सारी बीट है इसकी। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए हम आपको बड़ी शॉर्ट तरीके से दिखाएंगे कि इसको किस प्रकार से बंद किया जाता है। यहाँ पे जो चूहे होते हैं, यहाँ पे जो वायरिंग होती है वहाँ से वो कुतर देते हैं, जिसमें क्या होता है ECM प्लेट की वायरिंग में शॉर्ट सर्किट होता है। कई बार क्या होता है कि हमारे जो गाड़ी के अंदर जो डैशबोर्ड में सिंबल वगैरह आने लग जाते हैं या चेक द लाइट आने लग जाती है, वो क्यों आती है कि यहाँ से चूहे जो होते हैं वायर कुतर देते हैं, जो ECM प्लेट को जो सप्लाई नहीं मिल पाती इसलिए वो चेक लाइट भी आ जाती है। तो यहाँ से देख सकते हैं हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ से जो चूहे ने नहीं कुतरा है। तो यहाँ से हम सबसे पहले बोनट ओपन कर लेंगे। तो हमने डोर खोल लिया है और यहाँ से हम बोनट को ओपन करते हैं, यहाँ से पुश करते हैं, यहाँ से बोनट ओपन हो चुका है। अब बोनट किस प्रकार से खुला जाता है वो भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। कई भाई के कमेंट्स थे कि हमें गाड़ी का बॉनट किस प्रकार से खोला जाता है। तो उन भाइयों के लिए भी ये वीडियो है कि बॉनट किस प्रकार से खोला जाता है। तो यहाँ से हमने बॉनट ओपन कर लिया है, आपको दिखा देते हैं कि लॉक को किस प्रकार से अनलॉक किया जाता है। तो ये देखिए हमने इसकी रॉड लगा ली है, ये सेफ्टी गार्ड होता है एक तरीके से। यहाँ से इसको बॉनट को ओपन करने के बाद यहाँ से पुश करते हैं तो बॉनट इजीली ओपन हो जाता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कई भाई के कमेंट्स थे कि हमें जो वाइपर होता है उसके किस प्रकार से सेटिंग करना चाहिए और उनसे किस प्रकार से पता करना चाहिए कि लेफ़्ट कौन सा है, राइट कौन सा है। तो हम यहाँ से इसके बटन को पुश कर लेते हैं और आपको लाइव दिखाएंगे कि किस प्रकार से ये वाइपर लेफ़्ट का कौन सा होता है और राइट का कौन सा होता है। तो देखिए हर एक गाड़ी में अलग अलग होता है, हुंडई में अलग आता है और मारुति की जो गाड़ी होती है उसमें अलग होता है। मारुति में हमेशा बड़ा होता है और हुंडई में दोनों ही सेम पर्पस होते हैं। बाकी उसमें थोड़ा सा अंतर ये ब्लेड वाला होता है। तो हम आपको दिखा देते हैं कि किस प्रकार से इसको चेक करना चाहिए। तो इसमें देख सकते हैं आप, यहाँ से ये छोटा है जिसकी, तो यहाँ से हम इसकी कैप को हटा लेते हैं और इसके जो चौदह नंबर जो चाकी बोल्ट लगे हुए रहते हैं वो हम ओपन कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं कि इसमें किस प्रकार से हमें पता करना चाहिए कि लेफ़्ट कौन सा है, राइट कौन सा है, क्योंकि निकालने के बाद में दो ही सेम नज़र आते हैं। तो हम आपको दिखा देते हैं, इसमें बहुत सारे अंतर होते हैं तो हम आपको एक दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पी ए लिखा हुआ है, यानी पैसेंजर साइड। आप देख सकते हैं वीडियो में यहाँ पी ए लिखा हुआ है पैसेंजर साइड। और जो राइट साइड का होता है वहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो में डी आर लिखा हुआ है, यानी ड्राइवर साइड का। ऊपर आर एच डी लिखा हुआ है और ये पी ए लिखा हुआ है। तो हम सबसे पहले हम उसको जो टॉपिक पे वीडियो लेके आए हैं हम उसको हम वापस से ही उसी बेस पे चलते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हम जो भी वीडियो लेके आए आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारी वीडियो को आराम से देख सकते हैं। हमारी वीडियो को कभी भी स्किप ना कीजिए, क्योंकि हम जो जानकारी देना चाहते हैं वो आप स्किप कर देंगे तो आपको जानकारी नहीं मिल पाएगी। तो हमारा वीडियो लास्ट तक देखिए। तो देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमने इसको ओपन कर लिया है और इसको बाहर निकाल के आपको दिखा देते हैं कि की भाई क्या करते हैं कि जैसे ग्लास टूट जाता है तो ग्लास को चेंज करते हैं, तो उसमें क्या दिक्कत रह जाती है, जिसके कारण क्या होता है कि वहाँ पे जो जस्ट जो जाली लगी हुई है हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ग्लास चेंज किया था उन भाइयों ने यहाँ पे इसके रबड़ छोड़ दिए हैं, जबकि इसको बाहर निकालना चाहिए। यहाँ पे जाली लॉक हो जाती है, जिसके कारण पानी पूरा भरा जाता है, जो बारिश के दिनों में या वॉशिंग करते समय इस बॉडी सड़ने लग जाती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो गिरा है हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे है। तो यहाँ पे ये खुला है, यहाँ पे देख सकते हैं कांच के टुकड़े भी पड़े हैं जो किसी भाई ने नहीं निकाले हैं। तो हमेशा इसको क्लीन रखें जब भी गाड़ी खुले या फिर ग्लास चेंज करना हो या किसी भी गाड़ी या गाड़ी के कस्टमर के गाड़ी में, तो आप हमेशा इसको क्लीन कर लीजिए, क्यों कस्टमर इस चीज़ में नहीं समझते हैं। तो हमें ये काम होना चाहिए कि हमने ये, तो हम आपको माप भी दिखाते हैं, दस इंच की लॉन्ग होती है इसी और पाँच इंच शॉर्ट में, यानी चौड़ाई होती है इसी की।
तो ये माप लेके हम इसकी जाली को बना लेंगे। तो अच्छे तरीके से फिटिंग करेंगे। कई बार क्या होता है कि जो हमारे डेंटर भाई या कोई मैकेनिक भाई क्या करते हैं कि जो मच्छर की जाली लगाते हैं तो वो क्या होता है, रस्ट लगने के कारण वहाँ से वो सड़ जाती है, जिसके कारण कुछ ही दिनों बाद में वापस चूहे आने लग जाते हैं। तो हम ऐसा नहीं करेंगे, हम आपको दिखाते थे कि इसमें किस प्रकार से इसको बंद किया जाता है। और कई भाई के कमेंट्स थे कि हमने जो चूहे बंद करवाए हैं किसी अदर स्टेट से, तो वहाँ पे वो उनके अंदर को भी कोई सांप या कोई छोटा जानवर भी आ जाता है, तो वो क्यों आ जाता है मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो जो होते हैं जो जिस मच्छर जाली लगाते हैं वो रस्ट लगने के कारण यहाँ से सड़ जाती है और उसके कारण फिर अंदर से जो भी जानवर होते हैं वो अंदर आ जाते हैं। तो हम देखिए अपने यहाँ पे इसके सामने देख सकते हैं कि जाली ली है, उसकी मदद से जो हमने माप किया था उस माप से हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम इसको लॉन्ग कट करेंगे और इसकी जो लंबाई और चौड़ाई हमने आपको वीडियो में मेंशन की है उसी प्रकार से हम इसको कट कर लेंगे। वो देखिए बनाना किस प्रकार से है वो भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो यहाँ से हम इजीली माप लेके एक कैंची की मदद से इसको कट कर लेंगे। अगर आपके पास कैंची नहीं है तो आप छेनी की मदद से भी इसको कट कर सकते हैं। तो हम एक्स्ट्रा भाग को इसको कट कर लेते हैं और फिर इजीली तरीके से हम इसका जो जाली माप होता है वो हम इसको कट करके इसको शेप दे के अच्छी तरीके से फिर इसको फिटिंग करेंगे। किस प्रकार से फिटिंग किया जाता है वो भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो यहाँ से हमने इसका लॉन्ग और शॉर्ट माप ले लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से कट कर लेते हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए और पूरी वीडियो देखते रहिए कि हम इसको किस प्रकार से इसको बनाएंगे, वो भी सारा प्रोसेस हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। तो यहाँ से हमने इसको कट कर लिया है। और कई भाई के कमेंट्स थे कि हमारे जो गाड़ी होती है जिसमें गाय या कोई जानवर पड़ जाता है या किसी प्रकार से मोच आ जाती है जिसका पेंट ख़राब ना हुआ, तो हम वो भी पेंटलेस डेंट रिमूव किया जाता है हमारे पास। आप हमारी वीडियो को और भी देख सकते हैं कि उसमें हमने किस प्रकार से वीडियो डाल रखी है। बहुत सारी वीडियो है, कई भाई के कमेंट्स नहीं आए हैं कि हमें किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो और कई भाई के कमेंट्स आ रखे हैं कि हमें इस प्रकार से वीडियो चाहिए। तो उन भाइयों के लिए मैं ये रिकमेंड करना चाहूँगा, आप हमारे चैनल पर पूरा देखिए कि हर एक अकॉर्डिंग वीडियो आपको मिल जाएगी। अगर आपको उस टॉपिक पे वीडियो नहीं मिलती तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, तो हम उस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। कमेंट्स करने पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि हम जब भी वो वीडियो लेके आए आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं मज़ेदार तरीके से। तो यहाँ से हमने इसको कट कर लिया। अब इसको फोल्ड कर लेते हैं, जिसके अकॉर्डिंग हमने माप लिया था उसी प्रकार से इसको फोल्ड करेंगे। तो यहाँ से हमने कट करके इसको फोल्ड कर लेते हैं और ये चारों तरफ से हम इसको फोल्ड करेंगे ताकि हमारी जो वो जाली है उसको अच्छे से एक माप आ जाए और कहीं से भी कभी भी छोटा बड़ा कोई जानवर या सांप वगैरह कहीं पे पड़ी होती है, बारिश के कारण क्या होता है कि हमारे शहर में बहुत सारे सांप घूमते हैं, तो कई बार क्या होता है इंजन रूम में आने के बाद में यहाँ से वो जो जगह मिलती है जाली में, वहाँ से वो सीधा अंदर आ जाते हैं, जो एक बहुत ही ख़राब तरीका है, जैसे कि हम उसको बहुत ही नुकसानदायक बोल सकते हैं।
तो उसको बंद करने के लिए हम इसमें ये जाली लगा रहे हैं। इसमें आपको जब भी हो तो ऑक्सीजन बाहर के इंजन की हवा लेनी हो तो आप उसको ले सकते हैं, इसलिए हम लगाते हैं। कई भाई क्या करते हैं कि इसको पूरा ही बंद कर देते हैं कि हमारे चूहे वगैरह नहीं आएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, आप जाली लगाएं ताकि इसमें डस्ट भी आने लगे और जब एसी चलाए तो वो बाहर की हवा भी ले सके। तो देखिए हमने यहाँ से इसको कट करने के बाद में इसका शेप राउंड शेप ले लिया है और जिस प्रकार से हर एक गाड़ी में अलग अलग फोल्ड रहता है उसकी तरीके से उसको फोल्ड कर लीजिए ताकि हमारे जो फिटिंग है एकदम अच्छी तरीके से आ जाए और एकदम कहीं पे भी बिल्कुल भी गैप ना रहे। तो हमने देखिए यहाँ से इसको होल्ड कर लिया। अब ये पत्ती लोग हम यहाँ पे लगा लेंगे। जो हुंडई में ये आता है कि यहाँ पे होल दिए हुए रहते हैं, तो हमें बहुत ही अच्छी तरीके से इसको फिटिंग कर, कर सकते हैं। कई गाड़ियों में ये होल नहीं आते हैं तो हमें स्क्रू डायरेक्टली लगाने पड़ते हैं, तो हम यहाँ पे ये होल है। तो हमने जितना भी वीडियो बनाया है उसमें हर प्रकार में बताया है आपको कि किस प्रकार से इसको बंद किया जाना चाहिए और किस प्रकार से इसको फिटिंग करना चाहिए, वो सारा प्रोसेस हमने हर एक वीडियो में दिखा रखा है। तो यहाँ से देखिए हमने यहाँ पे स्क्रू लगा लिए हैं, जो पत्ती लोग हमने ऐड की थी उसमें हम डायरेक्टली स्क्रू लगा लेंगे ताकि हमारी ये जाली जो थोड़ी होती है थोड़ी हार्ड होती है ताकि वापस किसी चूहे वगैरह कोई जानवर इसको हटा ना सके, इसलिए हम इसमें स्क्रू भी ऐड करते हैं। और ज़्यादा टाइटनेस लेने के कारण ये भी होता है कि अच्छे से फिटिंग रहे। तो यहाँ से हमने इसको अच्छे से फिट कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसको आपको वीडियो में पास में भी, पास से भी दिखाएंगे कि किस प्रकार से हमने इसको फिट किया है, कहीं से गैप तो नहीं है। आप वीडियो में कमेंट्स कर सकते हैं कि हमने अच्छी तरीके से लगाई या नहीं लगाई है। तो देखिए हमने यहाँ से इसको अच्छे से कर लिया है और इसको अच्छे तरीके से प्रेस कर लेते हैं ताकि कहीं से भी गैप नज़र ना आए। हम आपको दिखा देते हैं कि यहाँ से देख सकते हैं आप कहीं से भी बिल्कुल भी गैप नहीं, यहाँ से ऊपर भी पूरा ब्लॉक हो चुका है, यहाँ से भी पूरी टाइट हो चुकी है और नीचे की साइड से भी आप देख सकते हैं कहीं से भी कोई गैप नहीं है। दो हमने स्क्रू लगाए हैं और चारों साइड से इसको अच्छे से पैक कर दिया है। अब ये एकदम ओरिजिनल तरीके से हो चुकी है क्योंकि इसमें कभी ना तो चूहे आएंगे और ना कोई जानवर आएगा इसके अंदर। तो अब ये गाड़ी सेफली हो चुकी है, आपकी गाड़ी में कभी भी आग नहीं लगेगी। और जो भाई के कमेंट्स थे कि आपने जो अंदर का जो काम कर लिया वो तो परफेक्ट हो गया, अब बाहर की साइड से जो चूहे आते हैं उसका हम क्या करें, तो हम आपको रिकमेंड करना चाहेंगे कि आप जो कपूर की गोली होती है वो एक कपड़े में बांध के दोनों साइड से जो शॉकर साइड में है वहाँ पे इसको बांध लें ताकि उसकी गंध के कारण वो चूहे यहाँ इंजन रूम में भी नहीं आएंगे और आपकी गाड़ी एकदम सेफली रह जाएगी। अगर आप सेफली रहे, गाड़ी सेफ रहेगी तो आप भी सेफ रहेंगे। अगर गाड़ी चलाते समय किसी प्रकार का जानवर वगैरह या आपके गाड़ी के अंदर आ गया या गाड़ी में आप चला रहे हैं और पैरों के ऊपर कूद गया तो आप इसका खामियाजा बहुत ही बुरा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि हम एक से एक से एक भूल जाते हैं कि हम ड्राइव कर रहे हैं तो कई बार क्या होता है एक्सीडेंट हो जाता है, चूहे के कारण बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं।
तो इसलिए मैं रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप जब भी नई गाड़ी लो या पुरानी गाड़ी लो, उसमें हमेशा चूहे का काम पहले करवा लीजिए, ताकि हमें किसी प्रकार का नुकसान ना उठाना पड़े। तो देखिए हमने यहाँ से इसको अच्छे से फिट कर लिया है। अब इसको हम जो कॉल टॉप है वो लगा लेते हैं और वापस से हम आपको वीडियो में दिखा देते हैं कि जो वाइपर हमने खोले थे वो किस प्रकार से वापस फिटिंग किया जाएगा, वो हम सारा दिखा देते हैं। तो ये देखिए डी आर यानी ड्राइवर साइड का है, जो ऊपर आर एच डी लिखा हुआ है, तो इसको हम राइट साइड में लगाएंगे। और इसकी जो सेटिंग होती है हर एक में होता है कि हमने जो वाइपर लगाया है तो उसमें दोनों टच क्यों करते हैं, तो टच यूँ होता है कि उसमें आप एक इंच का गैप नहीं रखते, इसलिए दोनों ही टच हो जाते हैं। तो हम देखिए हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ से हमने ये दूसरा वाला भी वाइपर ऐड कर लिया है। अब इसमें हम बोल्ट लगा लेते हैं। और ये जो लॉक होता है इसको देखिए बहुत ही इजी तरीके से फिट किया जाता है। ये जो कॉर्नर होता है हम आपको दिखा देते हैं कि इसको किस प्रकार से फिटिंग किया जाता है। तो यहाँ से देखिए हमने इसकी गोर को मिला के इसको पुश कर दीजिए, ये बहुत ही इजी तरीके से फिटिंग हो जाता है। तो ये यहाँ से फिट हो चुका है अच्छे तरीके से। तो ये यहाँ से अच्छी तरीके से हम इसको फिट कर देते हैं, ये अच्छे से फिट हो चुका है। इसको बस थोड़ा सा ही प्रेस करना पड़ता है, ये अच्छे तरीके से इजीली फिट हो जाता है। तो देखिए हमने यहाँ से इसको पुश कर लिया है और ये अच्छे तरीके से फिटिंग हो चुका है। अब इसके जो हमने लॉक खोले थे मिसाइल बटन, वो वापस से इजी तरीके से यहाँ से फिट कर देंगे। हम आपको दिखा देते हैं पहले कि देखो किस प्रकार से इसको फिटिंग किया जाता है। और ये देखिए ये जो ब्लॉक होते हैं इनको इजी तरीके से आप अंदर से की साइड पुश कर दीजिए। हम आपको दिखा देते हैं वीडियो में। अगर कई बात क्या होता है कि ये फूल जाते हैं जिसके कारण नहीं फिट होता है, तो आप ये मिसाइल को बाहर निकाल लीजिए और इसको डायरेक्टली इजीली अंदर डाल लीजिए, ये अच्छे से फिट हो जाएंगे। तो यहाँ से देखिए हमने जो बोल्ट खोले थे, जो चौदह नंबर चाकी थी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि जो वाइपर के ऊपर था लॉक, जो बोल्ट थे वो वापस से इजीली हम फिट कर लेते हैं। तो ये इजीली हमने यहाँ पे फिट कर लिए हैं। अब इसको हम अच्छे तरीके से पानी की मदद से, या आपके पास गुटकटामी है तो उसके मदद से आप इसको टाइट कर लीजिए ताकि हमारे ये अच्छे से टाइट हो जाए। इसको हमेशा लूज़ नहीं रखना है, एकदम फिटिंग रखना है ताकि हमारा ये वर्क अच्छे से कंप्लीट रहे। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि इसको हम सेट कर लेते हैं पहले, और यहाँ से हम इसके बोल्ट को टाइट कर लेते हैं।
तो ये हमने टाइट कर लिया है और ये कैप होती है जो हम इसमें अच्छे से पुश कर देंगे। ये पुश करते ही इजीली फिटिंग हो जाती है, दोनों ही कैप हम लगा लेते हैं इसमें। और ये हमारा काम प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। और दूसरा स्टेप ये था कि हम जो एयर फिल्टर ने हमने आपको दिखाया था कि कितनी सारी वो मिट्टी लगी हुई थी और उसको किस प्रकार से क्लीन किया जाता है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो अगर आपके पास एयर प्रेशर है तो आप उससे एयर प्रेशर से भी इसको साफ़ कर सकते हैं, नहीं तो आप एक अच्छी तरीके से कि इसको डायरेक्टली पुश कीजिए। तो ये देखिए सारी मिट्टी इसमें से निकल रही है, आप देख सकते हैं। और अगर मैं अगर आप रिकमेंड करना चाहूँगा कि जब भी आप काम कराएं तो एसी फ़िल्टर चेंज कर लीजिए, हम इसका बाद में चेंज कर लेंगे। तो हम आपको सिर्फ वीडियो में दिखा रहे हैं कि इसको किस प्रकार से वापस फिटिंग करना चाहिए, तो वो इसलिए हम इसको क्लीन कर लेते हैं और डायरेक्टली हम अप्लाई करते हैं। तो यहाँ से देखिए किस प्रकार से ये फिटिंग होगा। तो ये हमने इसके अंदर आपको लाइट में दिखा देते हैं कि ये इस तरीके से इसको अंदर से फिटिंग किया जाता है। तो यहाँ से इसकी गैप को भी आप चेक कर लीजिए, कई बार क्या होता है चूहे इसमें कपड़ा वगैरह कुछ डाल देते हैं जिसके कारण एसी चलाने पे आवाज़ आती है। तो उसके लिए हम आपको बताएंगे कि इसको अच्छे से हाथ डाल के आप चेक कर लें और फिर बाद में इसमें एसी फ़िल्टर डाल लें आप। और एसी फ़िल्टर लगाना भी बहुत ही ईजी तरीके से है। तो कि हमने यहाँ से इसको अंदर से पुश कर लिया है, ये हो चुका है। अब इसमें हम लॉक किस प्रकार से लगाएंगे आपको वीडियो में दिखा देते हैं। तो ये देखिए एक साइड से इसको अंदर की साइड में पुश करेंगे यहाँ से और दूसरी साइड से प्रेस कर देंगे तो ये लॉक हो चुका है और ये अच्छे तरीके से फिटिंग हो चुका है। हमने जो टॉपिक पे वीडियो लाए थे उस टॉपिक से हमने कंप्लीट कर लिया है और यहाँ से हम सब जगह से चेक कर लेते हैं कहीं से भी वायरिंग नहीं कुतरी है। और जिन बाइक की गाड़ी में चूहे ने वायर कुतर दिए हैं उसको अच्छे तरीके से टेप वगैरह कर तो ये इजीली हम देखिए वापस इसको अच्छे से पुश कर देते हैं, ये कंप्लीट हो चुका है प्रोसेस। और इसकी जो सारे हमने मटेरियल निकाले थे वो वापस अंदर से डाल लेते हैं। एकदम इजी तरीके से ये हमने प्रोसेस कर लिया है। अब इस गाड़ी में कभी भी चूहे नहीं आएंगे, ना ही कोई जानवर आएगा। तो इसको हमेशा सेफली रखिए ताकि हमारी जो वीडियो इन्फॉर्मेशन मिली है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।